हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 6 जनवरी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 6 जनवरी 2022 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नया आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और डिटेल्स के साथ क्विज मिलेगी दोस्तों हमारे एप्लीकेशन एमजेटी ऐप पर। और लास्ट डे है आज न्यू ईयर ऑफर्स का। आज रात 12 बजे के बाद ये ऑफर खत्म हो जाने वाला है, तो आज इस ऑफर का आप फायदा उठा सकते हो। आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है एमजेटी ऐप। यूज करते हो पहले से तो बहुत अच्छी बात है। वहां पर किसी भी कोर्स या ई बुक पर जाना है, आपको न्यू ईयर लिखना है। न्यू ईयर आपको लिखना है कैपिटल न्यू ईयर कैपिटल में लिखना है विदाउट स्पेस पे, ठीक है, न्यू ईयर। तो न्यू ईयर लिखने के बाद आपको ऑफर मिल जाएगा, भयंकर डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप कोर्सेज लेना चाहते हो तो कोर्सेज के लिए आपको सुमित 10 यूज करना है। क्या यूज करना है? सुमित 10। ध्यान रखिएगा, केवल सुमित 10 ही अगर आप यूज करोगे तब भी आपको 60% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है ना। 10% का एक्स्ट्रा मिलेगा, 50% तो चल ही रहा है। तो ये सिर्फ और सिर्फ आज के लिए है। आज के लिए आप इस ऑफर का फायदा उठा सकते हो। लेखपाल का जो बैच आया हुआ है इस पर आपको 60% का डिस्काउंट मिल रहा है, लगभग तीन सौ रुपए में हो गया है आज के लिए ये कोर्स, ठीक है ना। तो ये ऑफर तो पहले से ही चल रहा था, कल वैकेंसी भी शो हो गई है, तो अब आप लग जाओ जोरदार तरीके से, पूरे अच्छे तरीके से स्ट्रेटेजी के साथ यहाँ पर कोर्स अवेलेबल कराया गया है। इस पर लगातार क्लासेज आ रही हैं, जाकर के क्लासेस को अटेंड करो आप। देर करने का कोई मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ दो ही महीने बचे हुए हैं। जान लीजिए 50 से 60 दिनों के अंदर अंदर एग्जाम आपका कंडक्ट हो जाएगा। तो इसीलिए अभी डिसीजन लो आप, आज रात तक का मौका है। अभी तक अगर नहीं सोच पाए हो आज डिसीजन लो और उसके बाद जुड़ जाओ एप्लीकेशन से। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चन की। लास्ट डे का पहला क्वेश्चन था, न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू करने वाला दूसरा राज्य कौन है? तो दूसरा राज्य है मध्य प्रदेश, पहला राज्य कर्नाटक था। दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप बनाने वाला देश है डेनमार्क। बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लोसर महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो लोसर महोत्सव दोस्तों ये मनाया गया लद्दाख में। लद्दाख का ये पर्व बहुत ही बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है, क्योंकि वहां पर ये लद्दाख का नव वर्ष के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। इसे तिब्बतियन नव वर्ष कहते हैं वहां पर, क्योंकि तिब्बतीय लोग ज्यादा रहते हैं। तो लद्दाख को, लद्दाख के इस महोत्सव को, लोसर महोत्सव को तिब्बतीय में, तिब्बतियन भाषा में नया साल कहा जाता है, न्यू ईयर कहा जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। वहां पर कुछ और महोत्सव मनाए जाते हैं, जैसे दोस मोचे महोत्सव, हेमिस महोत्सव और फ्यांग तिसिरुप महोत्सव, ये सभी फेस्टिवल आप याद रखेंगे। इसके अलावा अभी मैंने आपको बताया था लोकरंग महोत्सव। लोकरंग महोत्सव कहाँ पर मनाया गया? जयपुर में मनाया गया। अभी मैंने आपको वन महोत्सव बताया था। वन महोत्सव कहाँ पर मनाया गया? भोपाल में मनाया गया। अभी ड्रोन मेला आपको बताया गया था, भारत का पहला ड्रोन मेला ये ग्वालियर में मनाया गया, ठीक है, ग्वालियर में आयोजित किया गया था। इसके अलावा दोस्तों, इसके अलावा नुआखाई महोत्सव बताया था मैंने, नुआखाई त्योहार ये कहाँ मनाया गया? उड़ीसा में मनाया गया। तो ये सभी कुछ प्रमुख महोत्सव और मेले हैं, इनको आपको याद रखना चाहिए। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तीन ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप हिट करने वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन बनी? तो वो बन गई है दोस्तों एप्पल। एप्पल कंपनी जो है तीन ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप हिट कर चुकी है। तीन ट्रिलियन डॉलर का मतलब है तीन गुणे दस की घात आप बारह कर दो। सोचो इतना, इतनी वैल्यूएशन वाली मार्केट कैप वाली कंपनी बन गई है एप्पल। दुनिया की ये सबसे बड़ी कंपनी बन गई है मार्केट वैल्यूएशन के मामले में। एप्पल कंपनी जो है अमेरिका की ये है, ठीक है। इसका शेयर प्राइस एक सौ बयासी दशमलव आठ आठ डॉलर हो गया है। इसके अलावा कुछ कंपैरिजन करके आपको बताऊं जिससे आपको अंदाजा लग सके कि कितनी बड़ी कंपनी है ये। एप्पल जो है इसकी मार्केट वैल्यूएशन जो है वो दुनिया के एक सौ छियासी देशों की जीडीपी से ज़्यादा है। सोचो एक सौ छियासी देशों की जीडीपी एक तरफ और एप्पल कंपनी एक तरफ। इसकी जीडीपी के आगे अमेरिका, चीन, जापान और जर्मनी की ही जीडीपी इसके, इसकी वैल्यूएशन के आगे है, ठीक है। एप्पल की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। स्टीव जॉब्स ने इसको स्थापित किया था। टिम कुक इसके वर्तमान में सीईओ हैं और कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये दोस्तों आयोजित किया जाने वाला है विशाखापत्तनम में। दोस्तों इसके बारे में पहले ही डिस्कशन हो चुका है कि ये विशाखापत्तनम में आयोजित होगा और फरवरी में आयोजित होगा। ये इंडिया इस बार होस्ट कर रहा है और ये मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है। तो इसमें 46 देशों को आमंत्रित किया गया है। इस बार ग्यारहवां संस्करण है। तो फरवरी में यानी अगले महीने ये आयोजित किया जाएगा और लगभग देखिए एक दो हफ्ते तक चलेगा, 25 फरवरी से 4 मार्च तक चलेगा। इसकी थीम रखी गई है सौहार्द, सामंजस्य और सहयोग। उन्नीस सौ पंचानवे से ही ये शुरू हुआ है, ठीक है। मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, इसको आप याद रखेंगे। अगला है, कौन सा राज्य स्वच्छ भारत मिशन के तहत खुले में शौच मुक्त की सूची में टॉप पर है? तो दोस्तों टॉप पर है तेलंगाना। खुले में शौच मुक्त होने की लिस्ट में टॉप पर है तेलंगाना। तेलंगाना राज्य दोस्तों ये उनतीसवां राज्य बना था 2 जून 2014 को और ये देखिए खुले में शौच से मुक्त होने वाला ये पहला राज्य बन गया है, पहले नंबर पर मतलब रैंकिंग में है। यहाँ के 96.74% गांव जो हैं वो ओडीएफ प्लस कैटेगरी में आ गए हैं। ओडीएफ यानी ओपन डिफेक्शन फ्री में, यानी खुले में शौच मुक्त की कैटेगरी में 96.74% गांव हैं।
तेलंगाना टॉप पर है, सेकंड पर तमिलनाडु है और कर्नाटक है थर्ड पोजीशन पर। ये रैंकिंग स्वच्छ भारत मिशन के स्टेज टू कार्यक्रम के तहत शुरू किया गया है, लॉन्च किया गया है। अब तेलंगाना है, तेलंगाना के बारे में जानिए। यहाँ पर देखिए मैप में ये रहा तेलंगाना। जैसे कि मैंने आपको बताया 2 जून 2014 को ये आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था, उनतीसवें राज्य के रूप में। हालांकि अभी वर्तमान में 28 राज्य हैं। आंध्र प्रदेश जो है ये अपना बॉर्डर शेयर करता है तेलंगाना से, तेलंगाना अपना बॉर्डर छत्तीसगढ़ से भी शेयर करता है, महाराष्ट्र भी शेयर करता है और कर्नाटका से भी शेयर करता है। अच्छा, मैंने आपको तेलंगाना से ही बताया था कि मेडिसिन फ्रॉम स्काई योजना बहुत ही चर्चित योजना थी, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने इसका उद्घाटन किया था। हैदराबाद इसकी कैपिटल है। हैदराबाद एयरपोर्ट को दोस्तों, हैदराबाद का जो एयरपोर्ट है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसे हम लोग राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से जानते हैं, उसको अभी हाल फिलहाल में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार मिला हुआ है, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड मिला हुआ है। इसके अलावा हैदराबाद में ही भारत के पहले डॉग पार्क की स्थापना की गई थी। हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन ने दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा बैट लॉन्च किया है, है ना। के चंद्रशेखर राज राव जी यहाँ के करंट टाइम पर सीएम हैं, गवर्नर हैं तमिलिसाई सौंदरराजन और यहाँ के चीफ जस्टिस हैं सतीश चंद्र शर्मा जी। हुसैन सागर, निजाम सागर ये यहाँ पर है स्थित, इसको आप याद रखेंगे। चार मीनार, गोलकुंडा का किला और बिरला मंदिर भी है। अगला, कौन सा राज्य 100% एलपीजी सक्षम और धुआं मुक्त राज्य बना? तो ये बन गया है हिमाचल प्रदेश। कल रात वाली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था, जो करंट अफेयर शो होता है डेली इवनिंग में 9 पीएम पर, तो आप इससे जरूर जुड़ा कीजिए। ये करंट अफेयर शो में दोस्तों आपका रिवीजन कराया जाता है। अभी जनवरी से लेकर के दिसंबर का रिवीजन कराया जा रहा है। प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप प्लेलिस्ट में भी जा करके उसे सारी वीडियोज़ को देख सकते हैं जो अभी तक आई हुई है। हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना के तहत दोस्तों इसने 100% एलपीजी का टारगेट अपना कंप्लीट कर लिया है। किसने? हिमाचल प्रदेश ने। ठीक है, तो उज्ज्वला योजना जो है उसके तहत और राज्य सरकार की हिमाचल गृहिणी योजना दोनों ने मिल करके ये टारगेट अचीव किया है। हिमाचल गृहिणी योजना 2018 में शुरू हुई थी, जबकि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 1 मई 2016 को लॉन्च की गई थी। कहाँ से? बलिया जिले से, उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से ये योजना शुरू हुई थी। क्लियर। अब हिमाचल प्रदेश आया है, इससे कुछ रिवीजन करते हैं। मैंने आपको बताया था ई कैबिनेट वाला पहला राज्य है। मैंने आपको बताया था कि 100% कोविड वैक्सीनेशन वाला ये पहला राज्य है हिमाचल प्रदेश ही। हिमाचल प्रदेश हींग की खेती करने वाला भी पहला राज्य है। देखिए 100% एलपीजी सक्षम वाला ये पहला राज्य है हिमाचल प्रदेश है। इसके अलावा ईवी चार्जिंग स्टेशन, दुनिया का सबसे ऊंचाई पर ईवी चार्जिंग स्टेशन स्थापित करने वाला ये राज्य है। ठीक है, इतने सारे पॉइंट आपको हिमाचल प्रदेश से याद रखने चाहिए। अब हिमाचल प्रदेश आया है, देखते हैं मैप में है कहाँ पर, तो यहाँ पर है हिमाचल प्रदेश। ये अपना बॉर्डर उत्तराखंड से शेयर करता है, लद्दाख से शेयर करता है, जम्मू कश्मीर से, पंजाब से और हरियाणा से शेयर करता है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश से भी अपना बॉर्डर ये शेयर किया करता है। राजधानी इसकी विंटर कैपिटल है धर्मशाला और समर कैपिटल है शिमला। जयराम ठाकुर मुख्यमंत्री हैं, गवर्नर हैं राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर और मोहम्मद रफीक जी इसके चीफ जस्टिस हैं।
अगला, स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में जी अशोक कुमार को नियुक्त किया गया है स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन का महानिदेशक। जी अशोक कुमार यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं। इससे पहले ये अपर सचिव रह चुके हैं जल शक्ति मंत्रालय में, तो अभी फिलहाल राष्ट्रीय मिशन के महानिदेशक ये बने हुए हैं। इससे भी पहले राष्ट्रीय जल मिशन के मिशन निदेशक के रूप में भी ये काम कर चुके हैं। आपको मैंने कुछ दिन पहले नाम बताया था विनी महाजन का। विनी महाजन भी जल शक्ति मंत्रालय में नियुक्त हुई हैं, ये नई सेक्रेटरी बनी है, इनका भी नाम आप याद रखेंगे। अगला, किस देश के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने इस्तीफे की घोषणा की? तो अब्दुल्ला हमदोक दोस्तों ये सूडान के प्राइम मिनिस्टर थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। सूडान एक देश है, अफ्रीकी देश है, उसके ये प्राइम मिनिस्टर थे, तो इन्होंने इस्तीफे की घोषणा कर दी है। वहां पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा था, ठीक है, और लोकतांत्रिक रूप से, राजनीतिक रूप से तख्ता पलट को लेकर के, तो प्रेशर में आकर के इन्होंने इस्तीफा दे दिया है अब्दुल्ला हमदोक ने। पंद्रहवें प्रधानमंत्री के रूप में ये वहां पर अभी थे। अच्छा, सूडान एक होता है, एक होता है दक्षिण सूडान। चलिए मैं आपको वर्ल्ड मैप में दिखाता हूँ, दोनों में अंतर बताता हूँ। तो वर्ल्ड मैप में देखेंगे आप, यहाँ पर है अपना प्यारा भारत, यहाँ से आप आ जाएंगे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, यहीं पास में ही है, ठीक है। यहाँ से आप देखेंगे तो ये जो दो कंट्री आपको दिख रही है, दो कंट्री, एक है सूडान, एक है साउथ सूडान, ठीक है। तो देखिए दोनों में अब बंटवारा हो चुका है, ये दोनों अलग-अलग देश हैं। साउथ सूडान यानी दक्षिण सूडान जो है ये यूएनओ में शामिल होने वाला एक सौ तिरानवेवां देश है, सबसे आखिरी देश यही वाला है दक्षिण सूडान जो है। यहाँ पर बात हो रही है सूडान की, ठीक है। सूडान की कैपिटल होती है खार्तूम। क्या होता है? खार्तूम होती है यहाँ की कैपिटल, और यहाँ की करेंसी होती है दोस्तों सूडान पाउंड। क्लियर है? अगला देखते हैं। तो दोनों अलग-अलग देश है, आप कभी कंफ्यूज मत होकर, होकर एक मत समझ लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हाल ही में रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में जिसान ए लतीफ को रामनाथ गोयनका पुरस्कार से सम्मानित किया गया। जिसान ए लतीफ एक फोटो पत्रकार हैं और इनको फोटो पत्रकारिता के सीरीज में, श्रेणी में रामनाथ गोयनका पुरस्कार मिला हुआ है। एक्चुअली में ये इनका जो भी फोटो का जो एल्बम था उसको एनआरसी में, एनआरसी के टाइम पर जो भी विरोध हो रहा था, जो भी संघर्ष चल रहा था, उस टाइम पर इन्होंने उसको कलेक्ट किया और बनाया, और द कारवा में इनका वो एल्बम प्रकाशित हुआ, वो फोटोज प्रकाशित हुआ, पब्लिश हुआ। तो उस टाइम पर इन्होंने दिखाया कि लोगों की कैसे दुर्दशा हो रही है, कैसे सीए एनआरसी को लेकर के विरोध चल रहा है, कैसे क्या चीज़ें हो रही है, सारा कुछ इन्होंने अपना व्यू प्रेजेंट किया। एक एक आम नागरिक पर क्या बीत रही है इसको लेकर के इन्होंने प्रेजेंट किया था। तो इसके लिए इनको ये अवार्ड मिला है, रामनाथ गोयनका पुरस्कार। क्लियर है?
एनआरसी और सीईए ये दो टर्म आप सुन रहे थे लगातार से, ये फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। एनआरसी का भी पूछा जा सकता है, सीईए का भी पूछा जा सकता है। तो एनआरसी का मतलब होता है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स और सीईए का मतलब होता है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है। तो ये दोनों नाम, इसका फुल फॉर्म याद रखना है आपको। अगला देखते हैं, दक्षिण ध्रुव की यात्रा करने वाली पहली भारतीय मूल की महिला कौन बनी? तो वो बन गई हैं दोस्तों हरप्रीत चंडी। हरप्रीत चंडी यहाँ पर जो आपको इमेज में दिख रही हैं, ये भारतीय मूल की हैं लेकिन ब्रिटिश नागरिक हैं। तो ये दक्षिणी ध्रुव पर गई हुई थी और दक्षिण ध्रुव पर जाने वाली ये भारतीय मूल की पहली महिला बनी जो बिल्कुल एकल यात्रा की थी, यानी सिंगल अनसपोर्टेड ट्रैक पर यात्रा की थी, बिना किसी सपोर्ट की गई हुई थी। जीरो डिग्री से माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस के तापमान पर गई हुई थी। तो ये बन गई हैं भारतीय मूल की पहली ब्रिटिश महिला, ठीक है। ब्रिटिश सिख सेना की ये अधिकारी भी हैं, फिजियोथेरेपिस्ट भी हैं हरप्रीत चंडी। इनको पोलर प्रीत के नाम से भी जाना जाता है। अगला देखते हैं, हाल ही में किसने नीट 3.0 लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने धर्मेंद्र प्रधान जो कि हैं नीट 3.0 लॉन्च किया है। नीट 3.0 ये क्या होता है? नीट का मतलब होता है national educational alliance for technology. तो इसका तीसरा संस्करण एक प्रकार से कह सकते हैं लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य ये है कि जो छात्र हों, जो स्टूडेंट्स हों, उनको एक ही प्लेटफॉर्म पर कैसे ही सबसे एडवांस और सबसे हाईटेक सॉल्यूशन और हाईटेक किताबें मिल सकें, खास करके जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हों, ठीक है, और जो इकोनॉमिकली उतना ज़्यादा कैपेबल ना हो उनको कैसे सपोर्ट किया जा सके। तो इसके लिए इन्होंने ये लॉन्च किया है नीट 3.0। साथ ही साथ इन्होंने ए आई सी टी ई यानी all India council for technical education, इससे रिलेटेड नए सिलेबस पर, नए पैटर्न पर आधारित पाठ्य पुस्तकें भी यानी बुक्स भी लॉन्च करी हुई हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था धर्मेंद्र प्रधान जी ने ही दोस्तों लॉन्च किया था क्या, पढ़े भारत अभियान। तो पढ़े भारत अभियान भी आप याद रखेंगे। न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई हुई है 2020, ठीक है ना, 34 वर्षों के बाद आई हुई है और तीसरी न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो, तो ये भी आप याद रखेंगे, 1986 के बाद से आई हुई थी, ठीक है ना। इतने सारे पॉइंट को आपको याद रखना है। बस यही था आज का top 10 current affair. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और ऑफर का आज आखिरी दिन है तो आपको कूपन कोड यूज़ करना है सुमित 10, ठीक है। सुमित 10 आप यूज़ करेंगे तो 10% का और एक्स्ट्रा मिल जाएगा, यानी 50 के अलावा 10% मिलेगा, यानी 60% मिलेगा। बहुत लोग कंफ्यूज थे क्या दो कूपन कोड डालना है, नहीं, या तो आप ये डालो या तो न्यू ईयर डालो, दोनों में से कोई एक डालो। मैंने आपको बताया न्यू ईयर डालने पर फिफ्टी परसेंट, सुमित टेन डालने पर टेन परसेंट और मिल जाएगा, ठीक है। एक्चुअली मैं सुमित टेन में अपने नाम से कभी अभी तक नहीं किया हुआ था, बाकी के टीचर्स के नाम पर किया था, लेकिन आप लोग की डिमांड पर अपने भी नाम पर ये कूपन कोड बना दिया गया है, ठीक है ना। चलिए, तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं आज रात बारह बजे तक। अगला, भारत ने कब तक शून्य शुद्ध ऊर्जा कार्बन उत्सर्जन करने का लक्ष्य रखा हुआ है? फिक्की का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? दोनों क्वेश्चंस के बारे में जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। बस इतना ही रखते हैं वीडियो में, मिलेंगे अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।